जैसा कि आप यहाँ पर देखते हैं कि गैप अप ओपन होता है एंड इसके बाद आपको एक बड़ा मूव देखने को मिलता है। अगेन आप यहाँ पर देखते हैं कि मार्केट इसको ब्रेक करता है एंड अगेन आपको एक बड़ा मूव देखने को मिलता है और आप यहाँ पर भी देख सकते हैं। तो मल्टीपल टाइम्स हमें सेम लेवल से एक बड़े मूव देखने को मिलते हैं। हाई एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग FINNIFTY के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं। कल के दिन हमें कौन से लेवल पर बाय करना चाहिए, कौन से लेवल पर सेल करना चाहिए और किस जोन में हमें मार्केट एक साइडवेज देखने को मिल सकता है, इन सभी के बारे में डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। यहाँ पर जो मैं टाइम फ्रेम यूज कर रहा हूँ वो है 15 मिनट का। तो आइए सबसे पहले लेवल्स को फाइंड आउट कर लेते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कुछ मैंने लाइंस ड्रॉ कर रखे हैं जिसे सपोर्ट और रेजिस्टेंस भी कहा जाता है। अगर आपको ये ड्रॉ करना नहीं आता तो मैंने इस पर ऑलरेडी एक वीडियो बना रखा है और किस तरह से ड्रॉ करना है मैंने आपको वो सिखा रखा है। Anyways that's not the part of discussion right now. तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं जो मार्केट का जो आज क्लोजिंग है वो 19,255 के आसपास है। तो कल के दिन अगर मार्केट 19,280 के अगर ऊपर निकलता है तो आपको एक अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अब देखिए यहाँ पर एक सवाल आ सकता है कि सर ये लेवल ब्रेक करेगा तो बाइंग कैसे देखने को मिलेगी। तो देखिए जब भी आपको फ्यूचर प्रेडिक्ट करना है ना तो आपको ये देखना होता है कि पास्ट में इस लेवल के पास क्या हुआ था। तो आइए चार्ट को हम लोग लेफ्ट हैंड साइड में स्क्रॉल करते हैं और ये फाइंड आउट करने की कोशिश करते हैं कि जब मार्केट ने लास्ट टाइम 19,280 का लेवल ब्रेक किया था तो हमें किस प्रकार के मूव देखने को मिले थे। और ये है 19,280। जैसा कि आप यहाँ पर देखते हैं कि गैप अप ओपन होता है एंड इसके बाद आपको एक बड़ा मूव देखने को मिलता है। अगेन आप यहाँ पर देखते हैं कि मार्केट इसको ब्रेक करता है एंड अगेन आपको एक बड़ा मूव देखने को मिलता है और आप यहाँ पर भी देख सकते हैं। तो मल्टीपल टाइम्स हमें सेम लेवल से एक बड़े मूव देखने को मिलते हैं। तो हम लोग भी वहीं पर बाय करेंगे जहां से हमें एक बड़ा मूव देखने को मिल रहा है। तो कल के दिन अगर मार्केट जो है 19,280 का अगर लेवल ब्रेक करता है और कोई भी 5 मिनट का कैंडल अगर इसके ऊपर सस्टेन करता है तो हम लोग यहाँ पर बाइंग करने जा रहे हैं। और यहाँ पर हमारे पास क्या क्या ऑप्शन है। पहला, आप कॉल ऑप्शन को बाय कर सकते हैं, दूसरा पुट ऑप्शन को सेल कर सकते हैं, तीसरा फ्यूचर को बाय कर सकते हैं। ये पूरी तरह से आपके ऊपर है कि आप इनमें से किस में ट्रेड करना चाहते हैं। याद रखिएगा जिसमें आप अच्छे हों आप उसी काम को करिए। जब हम लोग बाय कर रहे हैं तो हमारा फर्स्ट टारगेट होगा 19,390 का, सेकंड टारगेट है 19,450 का एंड थर्ड टारगेट है 19,540 का। अब बात करते हैं कि डाउन साइड में कि मार्केट अगर किसी लोअर लेवल को अगर ब्रेक करेगा तो हम लोग कहाँ पर सेलिंग करने जा रहे हैं। तो कल के दिन अगर मार्केट 19,200 का अगर लेवल अगर ब्रेक करेगा तो हमें डाउन साइड में एक अच्छा मूव देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पर हमारे पास क्या क्या ऑप्शन है। पहला, आप पुट ऑप्शन को बाय कर सकते हैं, दूसरा कॉल ऑप्शन को सेल कर सकते हैं, तीसरा आप फ्यूचर को सेल कर सकते हैं। ये पूरी तरह से आपके ऊपर है कि आप किस में अच्छे हैं। फर्स्ट टारगेट होगा 19,140 का, सेकंड टारगेट है 19,040 का एंड थर्ड टारगेट है हमारे पास 18,950 का। अगर बात करें कि मार्केट अगर 19,200 और 19,280 के बीच में रहता है तो हमें यहाँ पर क्या करना चाहिए। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं मार्केट जनरली इस जोन में साइडवेज रहता है, तो हम लोग कोशिश करेंगे कि इस वाले जोन में ट्रेड ना करें। अगर आपको इस जोन में ट्रेड करना है तो आपको यहाँ पर क्या करना है कि जब भी मार्केट सपोर्ट के पास आए और कोई भी रिवर्सल कैंडल बनाए तो आप यहाँ पर एक कॉल ऑप्शन को बाय करना और बहुत ही छोटा स्टॉप लॉस देना। उसी प्रकार से अगर मार्केट रेजिस्टेंस के पास जाता है तो आपको यहाँ पर क्या करना है, पुट ऑप्शन को बाय करना है और बिल्कुल ही छोटा सा एसएल देके आपका जो टारगेट होगा वो होगा 19,200 का। तो इसमें आपको रिवर्सल प्ले करना है और अगर मार्केट ब्रेकआउट देता है या ब्रेकडाउन देता है तो हम लोग उसके अनुसार अपने ट्रेड लेंगे। अब बात करते हैं ऑप्शन चेन की। तो इसके लिए मैं आई चैट का वेबसाइट यूज कर रहा हूँ और यहाँ पर ऑप्शन चेन और ये रहा ऑप्शन चेन और यहाँ पर मैं finnifty सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो ये रहा finnifty का ऑप्शन। तो ऑप्शन चेन किस प्रकार से रीड किया जाता है मैंने इस पे ऑलरेडी 2-3 वीडियो बना रखे हैं, तो जब भी आपको टाइम मिले आप उसे जाके देख सकते हैं। देखिए अगर आपको सपोर्ट फाइंड आउट करना है तो पुट साइड में एक ऐसा strike price सेलेक्ट करना होता है जहां पर सबसे ज़्यादा ओआई हो। तो जैसा कि आप यहां पर देख सकते हैं सबसे ज़्यादा ओआई जो है वो है 19,000 strike price पर। दैट मीन्स कि 19,000 हमारा सपोर्ट होगा। अगर बात करेंगे रेजिस्टेंस की तो कॉल साइड में एक ऐसा strike price सेलेक्ट करना होता है जहां पर सबसे ज़्यादा ओआई हो। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो सबसे ज़्यादा ओआई है वो है 19,600 पर। दैट मीन्स कि 19,600 जो है वो एक रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करेगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो रेंज है वो काफ़ी बड़ा है और ऐसे आपको डाटा तभी देखने को मिलते हैं जब मार्केट में एक बड़ा मूव आने वाला हो। तो आई होप कि आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला होगा। Thanks for watching.